हेलो बच्चों, welcome back to Edumansion. मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता और मैं आप लोगों को अभी के अभी बताने वाला हूं कि 2023 का Sainik School का e counselling आपको कैसे भरना है। आप अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जैसे e counselling शुरू होगी उसके बाद मैं किसी एक स्टूडेंट का एप्लीकेशन नंबर वगैरह वगैरह डेटा लेकर मैं आप लोगों के लिए एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं करके दिखाऊंगा e counselling के लिए फॉर्म कैसे फिलअप करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे भरना है और Sainik School चूज कैसे करना है। तो वो मिस ना हो आपसे, उसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखिए जिसमें आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि e counselling होने कैसे वाली है और उसमें आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, क्या-क्या चीज, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी या बिना डॉक्यूमेंट के भी काम चलेगा। ये सारा का सारा आंसर आपको इस वीडियो के अंदर में मिल जाएगा। और आपको इस वीडियो के अंदर में मैं डिफरेंट टाइप की चीज़ें बताऊंगा, जैसे कि Sainik School, न्यू Sainik स्कूल्स का 40% रूट क्या है और 60% रूट क्या है। ये सारा चीज़ें मैं आपको अभी वीडियो के बीच में समझाता हुआ चलूंगा। तो शुरुआत करते हैं। पूरा फोकस यहाँ पर लाइए और ध्यान से देखिए। स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा कि इस तरीके का कुछ स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। ये ऑफिशियली ये रिलीज किया गया है पीडीएफ, उसी में से मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले क्या होगा, जब आप e counselling के लिए जो लिंक अभी जनरेट नहीं हुई है, वो लिंक जैसे जनरेट हो जाएगी, डेट उन्होंने बोला है 6 मार्च 2023 शाम के 4 बजे का, तो जैसे ही लिंक आ जाएगी आप लिंक क्लिक करेंगे तो आपसे वो क्या पूछेगा, आपसे एप्लीकेशन नंबर मांगेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन नंबर के लिए पूछ रहा है। आप एप्लीकेशन नंबर भर के उसमें वेरीफाई क्लिक करेंगे। अगर आपने सही एप्लीकेशन नंबर डाला है तो वेरिफिकेशन हो जाएगा और यहाँ पर कुछ ऊपर में ऐसा नोटिफिकेशन आएगा कि एप्लीकेशन नंबर वेरीफाइड। ये बहुत इजी प्रोसेस था, सबसे पहला स्टेप। इसके बाद क्या होने वाला है कि ऑटोमेटिकली आप एक नए पेज पे फॉरवर्ड कर दिए जाओगे, जहां पर आपका एप्लीकेशन नंबर तो रहेगा ही, साथ में आपका ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक वहां पर आ जाएगा और वहां पर बोलेगा कि आपको एक ओटीपी भेजी गई है जो कि सेम ओटीपी है आपके ईमेल में भी और आपके मोबाइल नंबर में भी। आप किसी में से भी किसी एक में आप जाइए, या तो आप अपना मोबाइल का मैसेज चेक करिए या तो अपना ईमेल आईडी जा ईमेल में जाके अपना इनबॉक्स चेक करिए, वहां पर आपको एक ओटीपी दिखेगी। दोनों जगह पर सेम ओटीपी है तो कंफ्यूज नहीं होना है कि दोनों में से कौन सा ओटीपी डालना है, दोनों में से कोई सा भी डाल दीजिए, नंबर सेम रहेगा। वो डिजिट यहाँ पर आप डालिएगा और यहाँ पर ओटीपी आपका वेरीफाई आपको क्लिक करना है। जैसे ही आपका ओटीपी वेरीफाई होगा आपको सबमिट पे क्लिक करना है और आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो शुरू होने से पहले आपको पासवर्ड बनाने के लिए बोलेगा। तो आपने क्या किया, आपने एप्लीकेशन नंबर डाला, उसको वेरीफाई किया और वेरीफाई करने के बाद आपकी ईमेल आईडी और पास, मोबाइल नंबर पे ओटीपी आई। उस ओटीपी को डालने के बाद आपको बोल रहा है कि आपको एक पासवर्ड सेटअप करना है। याद रखिए ये पासवर्ड आप भूलिएगा तो आपका पूरा e counselling बर्बाद हो जाएगा, इसीलिए ये पासवर्ड आपको नहीं भूलना है और कोशिश करना है इसको किसी के साथ शेयर ना करें, अनटिल एंड अनलेस वो आपका ट्रस्ट वर्दी इंसान हो। आप किसी पर ट्रस्ट करते हैं तभी उसको दे, अदरवाइज ये पासवर्ड मत शेयर करें। तो आपको पासवर्ड यहाँ पर डालना है, पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आएगा। प्लीज आप वहां पर एक अच्छा सा पासवर्ड और थोड़ा सिक्योर पासवर्ड सेटअप कर लीजिए। ऐसा पासवर्ड मत सेटअप करिएगा कि अपना नाम डाल दिया, अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दिया। थोड़ा प्रॉपर एक तरीका होता है पासवर्ड बनाने को, पासवर्ड भर लेना। जैसे ही पासवर्ड बनेगा आपको सबमिट पे क्लिक करना है और आप नेक्स्ट नेक्स्ट पेज पे आ जाओगे जहां पर लिखा हुआ आएगा ऊपर में कि भाई साहब आपका जो साइन अप है वो साइन अप सक्सेसफुल हुआ है। अब क्या बोलेगा ये, दोबारा से आपको लॉगिन करने को बोलेगा, जिसमें इस बार आपको क्या करना है, अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है। यहाँ पर देखो यूजर नेम लिखा हुआ है, ये यूजर नेम की जगह पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है और फिर यहाँ पर वो पासवर्ड डालना है जो आपने अभी नया नया बनाया था। इसके बाद आप साइन इन कर जाओगे ऑटोमेटिकली e counselling के लिए। अब ई counselling में मैं आपको पहले ही बता दूं टोटल चार राउंड्स होने वाले हैं। राउंड्स का मतलब अगर आपको नहीं पता है तो इसके बारे में अपन डिटेल डिस्कशन बीच में करेंगे, अभी चलते जाएंगे आगे तो मैं आपको समझाता जाऊंगा कि राउंड का मतलब क्या है। पर चार राउंड का ई counselling होने वाला है। फर्स्ट राउंड में अगर आपको सीट नहीं भी मिलता है Sainik School में तो घबराने की बात नहीं है। सेकेंड राउंड में आइए, सेकेंड राउंड में भी अगर आपको नहीं मिलता तो थर्ड राउंड में अप्लाई करिए, थर्ड राउंड और में भी नहीं मिलता है तो एटलीस्ट फोर्थ राउंड में अप्लाई करिए। अगर फोर्थ राउंड लास्ट राउंड है उसमें सीट नहीं मिला तब फिर आपको रोने की जरूरत है, दुखी होने की जरूरत है। अदरवाइज कोई भी प्रॉब्लम की दिक्कत नहीं है। चारों राउंड्स में जब तक कंप्लीट e counselling कंप्लीट नहीं हो जाता चारों राउंड, तब तक ओवर थिंक करने की जरूरत आपको नहीं है। तो जैसे ही आप यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पर साइन इन करेंगे, साइन इन करते ही आपके पास एक डेक्लरेशन वाला फॉर्म आ जाएगा आपके स्क्रीन के ऊपर, जिसमें आपको I agree करना है। I agree करने से पहले कृपया करके ये पूरा का पूरा डेक्लरेशन पढ़ लीजिएगा ताकि आपको एक आइडिया रहे कि Sainik School वाले क्या क्या डिमांड कर रहे हैं आपसे। I agree करने के बाद सिंपली आप क्या करोगे, आप आगे जाओगे तो I agree करने के बाद आपका प्रोफाइल खुल जाएगा ऑटोमेटिकली, जिस प्रोफाइल में आपका नाम, आपके फादर का नाम, mother name, date of birth, category वगैरह लिखा होगा, रैंक एंड मार्क्स वगैरह लिखा होगा। ये सारा खुद से लिखा होगा, आपको भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ दो चीजें भरनी है नीचे जाके, एक है आपका जेंडर आपको भरना है कि बॉय हो कि गर्ल, और आप एक आपको डोमिसाइल भरना है। डोमिसाइल का मतलब वो स्टेट जिस स्टेट में आप अभी प्रेजेंटली रह रहे हो। तो डोमिसाइल मतलब हिंदी में बोलते हैं निवास। तो निवास प्रमाण पत्र में जहां पर का लोकेशन दिया हुआ है या फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट में जहां पर का लोकेशन है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है, इसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद क्या होगा, यहाँ पर कुछ इस तरीके का एक पॉपअप आएगा जिसमें आपको दिखेगा कि हाँ भाई ये सब जो है, जो आपने जेंडर डाला था, जो डोमिसाइल डाला था वो सेलेक्ट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर लिखा है ना डेक्लेरेशन, ये डेक्लेरेशन के यहाँ पर छोटा सा डब्बा दिया उस पर क्लिक करना है, ध्यान से देखोगे तो, और फिर उसके बाद आपको कंफर्म रजिस्ट्रेशन करना है। ये स्टेप करने के बाद फाइनली आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है are you sure you want to confirm registration, आप ओके पे क्लिक करेंगे और आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा कंप्लीट। पर registration is not the end, आपका अभी रजिस्ट्रेशन जो हुआ है वो आपका अंत नहीं है, आपको आगे बढ़ के फिर अभी कई सारे स्टेप्स करने हैं, इसीलिए वीडियो के एंड तक में मुझसे मेरे साथ जुड़े रहिए, ठीक है।
अब क्या है, आप लेफ्ट साइड में जाओगे तो माई प्रोफाइल के नीचे आप देखो यहाँ पर चॉइस फिलिंग करके दिखा लिखा हुआ है, ठीक है। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर चॉइस फिलिंग लिखा हुआ है। ये चॉइस फिलिंग में आप आओगे तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, टू ट्वेंटी बड़ा कर लेते हैं थोड़ा सा, ये थोड़ा बड़ा हो जाए। उसके बाद आप देखोगे तो चॉइस फिलिंग में क्लिक करने के बाद आपका कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जहां पर आपको तीन ऑप्शंस दिखेंगे। तीनों ऑप्शंस में एक ऑप्शन है सैनिक स्कूल्स, दूसरा ऑप्शन है एनएसएस यानी कि न्यू सैनिक स्कूल्स 40% रूट, और तीसरा है Sainik school new Sainik school 60% route. देखो 40% और 60% रूट का मतलब अब मैं आपको समझा देता हूँ। फाइनली आप ऐसा समझ के चलो कि जो न्यू सैनिक स्कूल्स है वो नए तो बने नहीं है, वो एक्चुअल में किसी पुराने सैनिक, किसी पुराने नॉर्मल स्कूल को ही Sainik School में कन्वर्ट किया है। एग्जाम्पल के तौर पर मान के चलते हैं कि आप पढ़ते हैं किसी स्कूल में जिस स्कूल का नाम है तक्षशिला स्कूल। आप तक्षशिला स्कूल में पढ़ते हैं और तक्षशिला स्कूल के अंदर में आप क्लास फिफ्थ तक पहुंचे। अब क्या हुआ कि सरकार आई और उसने बोला तक्षशिला स्कूल को हम कन्वर्ट कर रहे हैं Sainik School में। अब आप अगर तक्षशिला के फिफ्थ क्लास में हैं तो आपका भी तो थोड़ा हक बनता है ना कि आपको तक्षशिला स्कूल में, जो कि अब Sainik School में कन्वर्ट हुआ है, आपको भी कुछ सीट मिले। इसीलिए गवर्नमेंट ने क्या किया कि तक्षशिला जो Sainik School, तक्षशिला स्कूल जो कि न्यू Sainik School में कन्वर्ट हुआ है, उसमें जो ऑलरेडी पुराने स्टूडेंट्स थे उनको 60% का सीट दिया है। उसी को हम बोलते हैं एनएसएस सिक्सटी सिक्सटी परसेंट रूट। यानी कि अगर आप जो कि तक्षशिला में पढ़ रहे थे वो तक्षशिला में ही सिक्स क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं, जो कि अब Sainik School बन चुका है नया वाला, तो आपको इस रूट 60% में अप्लाई करना पड़ेगा। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं, आप तक्षशिला में तो पढ़ते हैं लेकिन आप चाहते हैं तक्षशिला Sainik School में एडमिशन नहीं, आप चाहते हैं कि आपको कोई पुराना Sainik School मिल जाए जैसे कि Sainik School अंबिकापुर, तो आपको नॉर्मल सैनिक स्कूल्स को चूज करना पड़ेगा। आप चाहोगे कि दोनों में से कुछ भी मिल जाए तो दोनों को चूज कर देना। आप चाहोगे कि तीनों में से कुछ भी मिल जाए, तीनों मतलब क्या, Sainik school, Sainik school 40% route और 60% रूट। तो 40% रूट क्या है? 40% रूट का मतलब कि आप उस Sainik School में अप्लाई कर रहे हो नए वाले में जिसमें आप अभी तक पढ़ नहीं रहे थे। आप खुद समझो, पुराने सैनिक स्कूल्स में तो फिफ्थ क्लास तक कुछ होता ही नहीं है, सिक्स क्लास से शुरू होता है, तो पुराने सैनिक स्कूल्स में तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। न्यू सैनिक स्कूल्स में दो ऑप्शन बन रहे हैं, एक ऑप्शन है 60% रूट, ये उनके लिए है जो इसी Sainik School में, इसी स्कूल में फिफ्थ तक पढ़ रहे थे और उसी स्कूल में अब Sainik School में जाना चाहते हैं। मतलब जैसे तक्षशिला का एग्जांपल दिया, तक्षशिला स्कूल में आप फिफ्थ तक पढ़े, अब चाह रहे हो कि सिक्स क्लास में तक्षशिला Sainik School में आपका एडमिशन हो जाए, लेकिन मान लो आपको तक्षशिला Sainik School में नहीं एडमिशन चाहिए, आपको चाहिए किसी और न्यू Sainik School में, तो आप किसके लिए अप्लाई करोगे? 40% रूट के लिए। आपने जब फॉर्म भरा होगा तो आप चाहे होंगे तो आपने तीनों में भरा होगा, या फिर हो सकता है किसी दो में भरा होगा, या सिर्फ एक में भरा होगा। जिस भी फॉर्मेट में आपने अपना रजिस्ट्रेशन भरा था उस टाइम, जब आपने एप्लीकेशन भरा था अक्टूबर नवंबर के टाइम पे, उसके हिसाब से आपको ऑप्शंस मिलेंगे। तो आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, जो ऑप्शन मिलेगा वो भरते जाना, खत्म बात। समझा देता हूं कैसे भरना है।
अगर आप नॉर्मल Sainik School में आपने भरा होगा तो आपने एक चॉइस तो पहले ही डाल दी थी। जैसे मान लो आपने Sainik School काली कालीकरी, यहाँ पर एग्जांपल दिया कालीकरी आपने डाल दिया था Sainik School. इसके अलावा नाइन और सैनिक स्कूल्स ऐड करने का मौका मिल रहा है और ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि पिछले साल लास्ट ईयर तक ऐसा मौका नहीं मिलता था। यानी कि आपने अगर एक भर दिया तो आपको वही मिलना था Sainik School. अगर आपने Sainik School कालीकरी डाला था तो आपको वही मिलता, उसके अलावा कोई Sainik School नहीं मिलता। लेकिन अब आपके पास एक नया ऑप्शन आ रहा है तो आप बहुत लकी हो कि आपके टाइम पे ये शुरू हुआ है। यहाँ पर प्लस बटन दबा के नाइन अलग अलग Sainik School आप ऐड कर सकते हो। जैसे यहाँ पर देखना, ये देखो यहाँ पर इन्होंने नाइन और मतलब टोटल टेन Sainik School में आप अप्लाई कर सकते हो नॉर्मल पुराने वाले। और जो नए वाले हैं उसमें जो फोर्टी परसेंट वाला है उसमें पांच Sainik School में अप्लाई कर सकते हो और नए Sainik School के सिक्सटी परसेंट में तो एक ही में कर सकते हो। अगर आप Sainik School तक्षशिला के हो तो तक्षशिला में अप्लाई करोगे ना सिक्सटी परसेंट के लिए तो। हाँ, लेकिन अगर आप फोर्टी परसेंट वाले में अप्लाई कर रहे हो, दूसरे स्कूल में अप्लाई कर रहे हो, तब आपको पांच Sainik School भरने का मौका मिलेगा। और पुराने Sainik School में अप्लाई कर रहे हो तो दस ऑप्शन मिलेंगे आपको भरने के लिए। तो यहाँ पर आप लोगों के Sainik School टेन और जो न्यू Sainik School से फोर्टी परसेंट रूट वाले वो फाइव और जो आपका सिक्सटी परसेंट रूट वाला है उसमें सिर्फ एक, जो कि ऑटोमेटिक है, जिसको आप चेंज नहीं कर सकते हो। तो लास्ट में कुछ इस तरीके का आपको दिखाई देगा जिसमें आपने पूरे के पूरे चीजें फिलअप कर दी। अब क्या होगा, यहाँ नीचे दिया lock the choices, lock the choices आपको क्लिक करना है। अगर आप नहीं भी करेंगे तो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा जैसे ही रजिस्ट्रेशन का डेट खत्म होता है, e counselling का राउंड वन का डेट खत्म होता है, automatic lock the choices automatic हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो आप पहले ही खुद से लॉक द चॉइस कर दो और लॉक द चॉइस करने के बाद आप चाहो चेंज करना तो भी चेंज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, डोंट वरी अबाउट इट. जब तक रजिस्ट्रेशन का टाइम है तब तक आप आके वापस से आप चेंज कर सकते हो। तो लॉक करने का कोई नुकसान नहीं है, आप लॉक करो, बाद में आके चेंज कर लेना। तो ये यहाँ पर आपने ये कर लिया। इसके बाद अब क्या प्रोसेस होने वाला है, सिंपल सा फटाफट शॉर्ट में बता देता हूँ। उसके बाद तो हम भैया जुड़े रहेंगे आपके साथ। चैनल सब्सक्राइब कर लो और अगर मैं तो बोलूंगा कि सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना हमारा ग्रुप ज्वाइन कर लो, WhatsApp का ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है और टेलीग्राम का भी, दोनों ज्वाइन कर लो, ताकि वहां पर सारा इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को पीडीएफ वगैरह देता रहूं, कोई नई वीडियो आएगी उसकी लिंक भी भेज दूंगा। तो यहाँ पर क्या होने वाला है कि आपने लॉक द चॉइस किया, राउंड वन शुरू होगा, राउंड वन के बाद रिजल्ट आएगा और आपको बताया जाएगा कि आपको Sainik School में सिलेक्शन मिला है या नहीं मिला है। अगर नहीं, अगर मिला है तब तो ओके, कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर नहीं मिला है तो आपके पास ऑप्शन है कि आप राउंड टू के लिए अप्लाई करें। और याद रखिए ये जो e counselling है उसमें एक रुपए भी आपको फीस देने की जरूरत नहीं है, it is free of cost. तो कहीं पर भी ऑप्शन आता है फीस देने का, आपको पे नहीं करना है, आपको फ्री है ये। तो राउंड टू में आप अप्लाई करिए, अगर राउंड वन में आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो राउंड टू में आप क्या कर सकते हो, या तो इसमें छेड़छाड़ कुछ मत करो तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है आपको। लेकिन अगर लग रहा है कि यार इसमें सब कुछ छेड़छाड़ करते हैं कि भैया कोई Sainik School हटा के चेंज करके कुछ दूसरा Sainik School ले आते हैं या ऊपर नीचे कुछ कर लेते हैं, तो राउंड टू में आपको मौका मिलेगा चेंज करने का।
अब मान लो राउंड टू में आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो राउंड थ्री में फिर वही चीज होगा, आपको फिर मौका मिलेगा ये सब चेंज करने का। और आपकी रैंकिंग के बेसिस पे आपको Sainik School मिलने वाला है। आपकी रैंकिंग और आपके प्रेफरेंस के बेसिस पे आपने जो चूज किया है कि कौन सा Sainik School आपको ज्यादा पसंद है और आपकी रैंक कितनी है, उसके हिसाब से कंप्यूटर कैलकुलेट करेगा और कंप्यूटर कैलकुलेट करके हर राउंड के बाद में आपको बताएगा कि आपको सीट मिला या नहीं मिला। ऐसे करते करते टोटल चार राउंड्स होंगे। चारों राउंड में अगर आपको सीट नहीं मिलती है तब आपका सिलेक्शन खत्म। लेकिन अगर चारों राउंड में से एक भी राउंड में आपका नाम आ जाता है, यानी कि आपको Sainik School में सिलेक्शन मिल चुका है और वहां पर जाके आपको नेक्स्ट जो भी प्रोसेस रहेगा उसको फॉलो करना पड़ेगा। तो वो नेक्स्ट प्रोसेस क्या रहेगा उसके लिए डिटेल्स आएंगी, मैं आपको यूट्यूब पे वीडियो बना के बता दूंगा। और चैनल तो सब्सक्राइब कर ही लो, क्या ही करोगे। और वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो। आई थिंक इसके अलावा कोई भी डाउट है तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में करिए। हमारा चैनल अभी बहुत छोटा है तो हमारे पास जितने भी कमेंट्स आते हैं उनका रिप्लाई मैं लगभग कर ही देता हूँ। तो बड़े चैनल्स अगर हम होते तो शायद हम आपका रिप्लाई नहीं कर पाते। तो please I request you comment पे आइए, कुछ अच्छे अच्छे डाउट्स पूछिए ताकि हमको वीडियो बनाने का कंटेंट भी मिल सके आपके डाउट के हिसाब से, और फिर मैं आप लोगों का डाउट भी क्लियर कर दूं। तो आई थिंक आप लोगों को कितना समझ आ गया होगा। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए इसलिए भी बोल रहा हूँ क्योंकि मैं फिर से बोल रहा हूँ, जैसे ही counselling शुरू होगा मैं एक स्टूडेंट का e counselling यहाँ पर वीडियो बनाकर दिखाऊंगा कि मैंने कैसे उसकी e counselling की है, ताकि आपको एक आइडिया मिले कि आप कैसे कर सकते हो। तो आई होप आप लोगों को मजा आएगा वीडियो में। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेष्ठ सर की क्लास। टाटा, बाय बाय, जय हिंद।